नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel sharemarket analysis में। दोस्तों बात करेंगे टाटा स्टील के स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक में आप सभी ने एक तूफानी तेजी आती हुई देखी है। जितनी भी अच्छी चीजें थी, जितनी भी अच्छी खबरें थी, वो सारी की सारी स्टॉक में अब प्राइस्ड इन हो गई हैं। देखिए ये स्टॉक काफी हैवीली पिटा था एंड पूरे मेटल काउंटर्स काफी हैवीली पिटे थे। क्यों पिटे थे उसके रीजंस मैंने आप सभी के साथ शेयर करे हैं। आपसे कहा ये सारे टेम्पररी रीजंस हैं, लेकिन ये स्टॉक दोबारा ऊपर आएंगे, बेचना बिल्कुल नहीं है। स्पेशली मैंने टाटा स्टील, वेदांता एंड हिंडाल्को को कवर करा था। दोस्तों वेदांता के बारे में बात करें तो यहाँ पे 40% की डिविडेंड यील्ड हो चुकी है। ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो चुका है स्टॉक। इसके बारे में मैंने एक पर्टिकुलर वीडियो भी बनाई है एंड शायद आज एक वीडियो बनाऊंगा मैं जहाँ पे आपको क्लियरली समझाऊंगा वेदांता के डिविडेंड के बारे में। दोस्तों टाटा स्टील की बात करें तो स्टॉक स्प्लिट होने के बाद इसमें जोरदार एक्शन होता हुआ दिखा है, लोगों के बीच काफी फेवरेट होता हुआ दिखा है ये स्टॉक। वैसे भी ये ट्रेडर्स एक्टिव काउंटर है, इसमें ट्रेडर्स ज्यादा एक्टिव रहते हैं इस स्टॉक के बारे में बात करें तो। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या अभी भी इस स्टॉक को खरीद सकते हैं? टाटा स्टील को लेकर मैंने वीडियोस काफी बनाई हैं एंड मेरे पास अभी जो रिसेंट में जो सबसे ज्यादा कमेंट आ रहे हैं वो ये कि क्या मैं अभी बाय कर सकता हूं। इसी के बारे में आप सभी के साथ बात करूंगा। एंड कुछ रिपोर्ट्स आई हैं, इनफैक्ट दो रिपोर्ट आई हैं टाटा स्टील के स्टॉक के ऊपर एंड वो क्या सजेस्ट कर रहे हैं उसके बारे में मैं आप सभी के साथ आज की इस वीडियो में बात करूंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाता हूं, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा। जो लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हो प्लीज को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दें ताकि मेरी वीडियो आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। एंड दोस्तों वीडियो आपको समझ में आए, पसंद आए, इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज यार इसको लाइक भी कर देना ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों टाटा स्टील के बारे में मैं आप सभी के साथ सबसे पहले जो रिपोर्ट आई है उनके बारे में ही बात कर लेता हूँ, जो ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट आई है। सबसे पहले मोतीलाल ओसवाल की तरफ से एक रिपोर्ट आई है, वो न्यूट्रल है टाटा स्टील के स्टॉक पे और उनका टारगेट प्राइस जो है वो लगभग 1055 का है। देखिए क्या कहना चाह रहे हूं मैं आपको क्लियरली बताऊं। सबसे पहले उनका कहीं ना कहीं जो रिजल्ट्स हैं उसको एक्सपेक्टेशंस हैं, उसके बाद है we maintain our neutral rating with a revise stop loss based target price of rupees one zero five five, यानी कि 1055 का लक्ष्य दिया है इन्होंने। लेकिन अच्छी बात यह है पहले इनका 975 का 975 का लक्ष्य था जो बढ़कर अब 1055 का हो गया है। लेकिन अगर आप स्टॉक का प्राइस देखें तो 1070 के पार ट्रेड कर रहा है। आप इसको प्री स्प्लिट लें क्योंकि ये टारगेट प्री स्प्लिट है, ना कि ये एक साल में अभी 100 रुपए वाले को 1055 जाते हुए देख रहे हैं। तो प्री स्प्लिट लेंगे तो यानी कि प्री स्प्लिट के हिसाब से स्टॉक का प्राइस अभी 1070 का, यानी इनके टारगेट प्राइस से ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो इनका मानना है कि ठीक है यार अब रीजनेबल है, इससे ज़्यादा नहीं अभी नहीं खरीदना चाहिए। चलिए दूसरी ब्रोकरेज हाउसेस के बारे में पढ़ते हैं, उनका क्या मानना है इस स्टॉक को लेकर। अगर दूसरों की बात करें तो यहाँ पे प्रभुदास लीलाधर जी की रिपोर्ट आई है इस स्टॉक को लेकर। Prabhudas Lilladher recommended reduce rating on Tata Steel with target price of 975 in its research report dated 27th of July 2022।
तो 27 जुलाई को प्रभुदास लीलाधर की तरफ से कहीं ना कहीं एक रिपोर्ट आई जहां पे उन्होंने टाटा स्टील के प्राइस को रिड्यूस घटा दिया एंड ये स्प्लिट से पहले ही घटा दिया क्योंकि स्प्लिट की डेट ट्वेंटी नाइन्थ, ट्वेंटी एट थी, एक्स डेट ट्वेंटी नाइन्थ थी रिकॉर्ड डेट। तो जिस दिन एक्स स्प्लिट से एक दिन पहले ही जस्ट इन्होंने अपनी रिपोर्ट निकाली है जहां पे इन्होंने 975 के टारगेट दिए एंड रिपोर्ट को इन्होंने टारगेट प्राइस कट करे, जिसके बाद इन्होंने इनके टारगेट प्राइस कट होते ही स्टॉक का प्राइस जो है गोली हो गया। अब बात करते हैं इस स्टॉक पे अब आपको करना क्या चाहिए। देखिए मेरे हिसाब से इस स्टॉक में अभी एक रेजिस्टेंस आप सभी के लिए आएगा 110। अगर आप इसका चार्ट खोलेंगे तो एग्जैक्टली इस स्टॉक में कंटिन्यू लोअर लोज लग रहे थे। उसके बाद स्टॉक ने 108 लगाया एट्थ ऑफ जून को। आप 8 जून का हाई देखें, इनफैक्ट क्लोजिंग देखें, हाई नहीं, 8 जून की क्लोजिंग आपकी 109 रुपीस पे मिलेगी आपको। और 109 रुपए से गिरते गिरते ये शेयर सीधे 84 रुपीस तक आया, यानी 840 तक आया, 1080 से कंटिन्यू गिरते हुए। 830 का इस स्टॉक ने 22 जून को लो लगाया, यानी कि 8 जून से 22 जून तक कंटिन्यू आपने वन साइडेड हैवी गिरावट देखी। उसके बाद रिकवरी स्टार्ट हुई एंड ये रिकवरी दोबारा पूरी 108 रुपए पे लेके आ गई है इस स्टॉक को। अब इस स्टॉक में जो क्लोजिंग है 110 के ऊपर अगर आती है तो आपके लिए एज अ ट्रेडर फिर से ये स्टॉक बाय बनेगा एंड जो टारगेट्स बनेंगे वो 115, 118 के बनेंगे। ये हो गई ट्रेडर की बात। 110 की क्लोजिंग के ऊपर ही ट्रेडर को बाय करना है मेरे हिसाब से, मैं तो यही सजेशन दूंगा। बाकी आपका अपनी मर्जी है, आपका कोई अलग व्यू भी हो सकता है। लेकिन अब एक इन्वेस्टर के लिए बात करूं तो दोस्तों ज्यादातर इन्वेस्टरों के लिए बात होती है कि खरीद लो क्वालिटी स्टॉक है, लेकिन यहां मैं आपसे कहूंगा इंतजार करो। देखिए कमोडिटी के प्राइसेस में गेन हुआ है, डिमांड की उम्मीदें बनी है, लेकिन अभी आई नहीं है। एंड जितना ये स्टॉक रिफ्लेक्ट कर गए हैं, यानी मेटल स्टॉक जितना रिफ्लेक्ट कर गए हैं, मुझे लगता है उतने अभी संकेत अच्छे नहीं हैं, उतना मूड माहौल भी अभी अच्छा नहीं आया। तो मुझे लगता है अब आपको वेट करना चाहिए थोड़ा सा डिप का। अब टाटा स्टील के बारे में बात करूं, आपके लिए अच्छे लेवल्स जो होंगे बाइंग के लिए वो होंगे अराउंड 95 टू 93। देखिए आप एक इन्वेस्टर हो तो आपको कभी कभार बेचने के लिए अगर समय देना होता है कि हाँ मैं अपने टारगेट का इंतजार करूंगा, तो कभी कभार खरीदने के लिए भी आपके टारगेट का इंतजार होता है आपको। क्यों? क्योंकि आप एक इन्वेस्टर हो, आपको जब जब अच्छा प्राइस मिलेगा तभी खरीदना है आपको। तो क्या करना है आपने, आपने इंतजार करना है। अराउंड 95 के पास आए तो आपने पहली डिप डालनी है, पहली एसआईपी करनी है, अपनी पहला इंस्टॉलमेंट डालना है। 92 आ जाए भाई दूसरा थोड़ा और डाल देंगे, 90 के पास और डाल देंगे, बस दैट्स ऑल। फिर हम लोग 900 रुपये पे खरीद के बैठ गए, हमारे 1100 रुपये तक के टारगेट होंगे और नीचे में आराम से अगर इनकेस 800 मिलता है तो थोड़ा और खरीद लेंगे, सिंपल, क्योंकि हमें तो मौका चाहिए। काफी लोग ये कहते हैं अच्छा स्टॉक है, चाहे 1000 पे खरीदो या 900 पे खरीदो, फर्क क्या है? फर्क बहुत ज्यादा पड़ता है। यहाँ आपका फर्क इसलिए ज्यादा है क्योंकि 1000 से अपसाइड 1200, 1300, 300, लेकिन डाउन साइड भी उतनी बन रही है। क्यों ना आप अच्छे स्टॉक को नीचे आए तो खरीदा, खरीदे जाए तो ज्यादा अच्छा आपको प्रॉफिट मिलेगा। तो ये मेरी पूरी वीडियो टाटा स्टील के स्टॉक को लेकर, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.